समाजवादी पार्टी की कद्दावार नेता बेनी प्रसाद वर्मा के बेटे राकेश वर्मा आज बीजेपी का दामन ठाम सकते हैं दरसल राकेश वर्मा बारा बंकी की रामनगर सीट से चुनाव लड़ना चाहते हैं जबकि उन्हें समाजवारी पार्टी की तरफ से कैसर गंज का टिकट मिला है संभावना है कि उन्हें बीजेपी की तरफ से रामनगर का टिकट मिल सकता है बीजेपी ने अभी तक इस सीट से अपना उम्मीदवार नहीं उतारा है इस वक्त हमारे समवाद दाता विवेक तिवारी हमा ऐसा जोड़े हुए हैं विवेक आपको वो दौर याद होगा 2007 का जब बेनी प्रसाद वर्मा ने अपने बेटे के लिए टिकट मांगा था पार्टिकट नहीं मिला तो वो खुद पार्टी शोड़ कर चले गए थे अलग दल बना लिया था इस बार बेटे ने इस्तीफ़ा दे दिया है पार्टी की सदस्ता से बेनी प्रसाद वर्मा तो कुछ ऐसा नहीं करने वाले हैं देखे इस बात भी कोई अभी गारंटी नहीं है कि बेनी प्रसाद वर्मा का स्ट्रिप क्या होगा है उनका बेटा जरूर जोईन कर रहा है आज बीजेपी इस बात के संकेत बिल गएने बेनी प्रसाद बर्मा के बारे में भी खबरे आ रहे हैं लेकि चुकि वह झाल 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 झाल